नमस्ते, मेरा नाम Dr Neeraj Rayate है। मैं लैप्रोस्कोपिक गॉल ब्लैडर हर्निया की सर्जरीज करता हूँ। मैं लैप्रोस्कोपिक गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सर्जन हूँ और मोटापा कम करने की सर्जरीज में भी मैं एक्सपर्ट हूँ। Why should we worry gallstones? Gallstones की वजह से क्या Complications हो सकते हैं, इसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए समझते हैं क्या-क्या चीजें हो सकती है। ये हमारा लीवर है। लीवर से पित्त की नलियां आती है और वो हमारे पेट में जाके ओपन होती है, जिसको हमारा गॉल ब्लैडर कनेक्टेड रहता है। ये पित्त की नलियां हमारे खाने के ट्रैक में ओपन होती है। तो ये हमारा पूरा खाने का ट्रैक रहता है और इस, इसी जंक्शन पे हमारा एक डाइजेस्टिव ऑर्गन जिसको हम पैंक्रियाज कहते हैं वो भी कनेक्टेड रहता है। तो ये पैंक्रियाज है, ये स्टमक है, ये लीवर है और ये गॉल ब्लैडर है। जो गॉल ब्लैडर के स्टोन्स रहते हैं उनके साइज के हिसाब से और उनके नंबर के हिसाब से उनमें बहुत सारे Complications की पॉसिबिलिटीज रहती है। इसीलिए सर्जन्स गॉल ब्लैडर के स्टोन्स से बहुत डरते हैं। तो ऐसे कौन से कौन से Complications हैं जो Gallstones की वजह से हो सकते हैं? अगर स्टोन का साइज इस ट्रैक से बड़ा हो तो ये स्टोन यहां पे जाके रास्ता ब्लॉक कर देता है। ये रास्ता ब्लॉक हो गया तो गॉल ब्लैडर का साइज बहुत बढ़ जाता है। ये ब्लॉक होने वाला रास्ता बीच-बीच में रिलीव भी हो सकता है। इस चीज को हम बिलियरी कोलिक कहते हैं। तो repeated episodes of spasmodic pain in the right upper abdomen, बार-बार अगर पेट के राइट के ऊपरी हिस्से में हमें पेन हो रहा हो तो वो Gallstones की वजह से हो सकता है, जिसे हम बिलियरी कोलिक कहते हैं। यही स्टोन्स अगर अटके रहे तो वो गॉल ब्लैडर का पित्त का पैसेज ब्लॉक कर देते हैं और गॉल ब्लैडर की एक बड़ी पानी की थैली बन जाती है, जिसको mucocele of the gall bladder कहा जाता है। यही थैली अगर ऑब्स्ट्रक्ट होने के बाद अकोमोडेट करने की उसकी ताकत क्षमता खत्म हो जाए तो पित्त की थैली को छेद बन सकता है और उससे गॉल ब्लैडर के अंदर का पित्त बाहर निकल के आ सकता है। इसे गॉल ब्लैडर परफोरेशन कहते हैं।
कभी-कभी इस ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से गॉल ब्लैडर को सूजन आ सकती है और पेशेंट को बुखार, इन्फेक्शन ऐसी तकलीफें हो सकते हैं जिसको एक्यूट कोलेसिस्टाइटिस कहा जाता है। लेकिन सबसे डेंजरस या डरावनी बीमारी ये है जहां पे हमारे गॉल ब्लैडर के स्टोन्स यहां से स्लिप होके यहां जाके नीचे अटक जाते हैं। जब ये स्टोन्स यहां पे अटक जाते हैं तो उसके वजह से ये जो पैंक्रियाज है इसको सूजन आ जाती है। इसे एक्यूट गॉलस्टोन पैंक्रियाटाइटिस कहा जाता है। ये बीमारी जानलेवा हो सकती है। यही ऑब्स्ट्रक्शन पित्त के थैली का अगर कांस्टेंट रहा तो हमारे पेशेंट्स को ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस यानी कि पीलिया भी हो सकता है, जहां पे यहां पे बाइल या पित्त एक्यूमुलेट होके पेशेंट के बॉडी में बिलीरुबिन का नंबर बढ़ता है। तो इन सारे कारणों की वजह से biliary colic, mucocele, gall bladder perforation, acute cholecystitis, acute gallstone pancreatitis and obstructive jaundice, ये सारे कॉम्प्लिकेशंस पेशेंट्स के लिए डेंजरस, लाइफ थ्रेटनिंग रह सकते हैं। इसलिए हम गॉलस्टोन्स के पेशेंट्स में सर्जिकल ट्रीटमेंट एडवाइस करते हैं। कुछ-कुछ पेशेंट्स में ये गॉलस्टोन अगर बहुत दिन रहा तो उसका साइज बढ़ते जाता है, जिसके कारण इस गॉल ब्लैडर में कैंसर की बीमारी भी होने का चांस रहता है। पेन बार-बार होना अच्छी बात नहीं है। गॉल ब्लैडर का परफोरेशन होना पेट में इंफेक्शन फैलने जैसा हो सकता है। गॉल ब्लैडर का इंफेक्शन होना सेप्सिस की तरफ जानलेवा हो सकता है। पैंक्रियास को सूजन होना डेंजरस रहता है, उससे पैंक्रियाटाइटिस जानलेवा हो सकता है। कैंसर तो हम मानते ही है कि जानलेवा है। इन सारे कॉम्प्लिकेशंस की वजह से सर्जन्स गॉलस्टोन्स की ट्रीटमेंट गॉल ब्लैडर रिमूवल के डायरेक्शन में बताते हैं, जिससे पेशेंट की तबीयत ठीक हो सकती है और इन सारे बीमारियों से हम पेशेंट्स को बचा सकते हैं। मुझे अच्छा लगता है कि ये गॉल ब्लैडर की साइंटिफिक इंफॉर्मेशन मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। ये इंफॉर्मेशन समझ के आप आपके दोस्तों में, पेशेंट्स में, फ्रेंड्स में, जहां पे आपको जरूरत लगे ये इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हो। आप साइंटिफिक इंफॉर्मेशन कम्युनिटी में स्प्रेड कर सकते हो। तो हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कोई डाउट्स हो तो कमेंट्स में हमें सवाल पूछिए, तो हम और इसके बारे में आपके डाउट्स का निराकरण कर सकते हैं। Thank you.